हिसार की विधानसभा सीट में भारतीय जनता पार्टी की टिकट पर घमासान शुरू। hisar सीट पर दावेदारों में बट रहे धड़े, भाजपा में सैनी पंजाबी दावेदार आमने सामने। शीर्ष नेताओं और आरएसएस में फिट कर रहे गोटी, दावेदारों में त्रिवर्गीय संघर्ष चरम पर। haryana में विधानसभा चुनावों को लेकर सारे राजनीतिक दल मैदान में उतर चुके हैं। एक बार फिर हिसार विधानसभा सीट टिकटों को लेकर चुनावी अखाड़े में बदलने लगी है। आज हम सबसे पहले बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी की। यहाँ बीते दो चुनावों में हिसार पर काबिज रही भाजपा इस बार हैट्रिक लगाने की पुरजोर मंशा लिए है। hisar सीट पर भारतीय जनता पार्टी हर हाल में अपने उम्मीदवार की जीत के लिए रणनीति तैयार कर रही है। ऐसे में भाजपा को एक जिताऊ कैंडिडेट की भी दरकार है, लेकिन इससे अलग इस सीट पर टिकट के लिए इस बार त्रिकोणीय संघर्ष तो अकेले भाजपा में ही शुरू हो गया है। परंतु जानकारों का मानना यह है कि भाजपा में जुगत व आकाओं से उम्मीद रखने वालों में अधिकांश को निराशा हाथ लगने वाली है। इसके बावजूद हिसार सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी में तीन वर्गों में दावेदार टिकट के लिए भागदौड़ में जुट गए हैं। भाजपा में टिकट की दावेदारी के लिए इस त्रिकोणीय संघर्ष में सबसे पहले बात करते हैं वैश्य समाज की। जातीय समीकरण में सबसे ज्यादा वोट और वो भी भाजपा के पक्ष में मानकर दो बार जीत हासिल कर चुके डॉक्टर कमल गुप्ता पूरी उम्मीद लिए हुए हैं, परंतु उन्हें जो बड़ी शंका सता रही है वो जिंदल परिवार की ओर से टिकट खिसकने का पूरा भय है। इसके अलावा भाजपा नेता तरुण जैन भी टिकट की कतार में हैं। hisar सीट पर टिकट की दावेदारी में दूसरा वर्ग आता है पंजाबी समाज। इस समाज में ज़्यादातर लोग केंद्र में विराजमान मनोहर लाल खट्टर से पूरी उम्मीद लगाए हुए हैं। उन्हें शक्तिमान मानकर टिकट के लिए संघर्षरत हैं। इनमें सबसे पहले नाम आता है हिसार के मेयर रहे गौतम सरदाना का।
सरदाना को भरोसा है कि उनकी नैया मनोहर लाल खट्टर पार लगा सकते हैं। मेयर चुनाव के दौरान भाजपा में शामिल हुए गौतम सरदाना फिलहाल टिकट के लिए पूरी तरह सक्रिय हैं, परंतु उनके सामने चुनौती के रूप में कई अन्य पंजाबी नेता भी खड़े हैं। इनमें एक नाम है भाजपा के जिला अध्यक्ष रहे सुभाष मल्होत्रा का। आरएसएस पृष्ठभूमि से रहे सुभाष मल्होत्रा पहले भी मेयर की टिकट पाने के लिए संघर्ष कर चुके हैं। घर घर तक भाजपा का झंडा उठाए घूमने वाले सुभाष मल्होत्रा मूल रूप से भाजपाई हैं, सो टिकट के लिए उनका संघर्ष भी पुरजोर है। अब बात करें सैनी समाज से सामने आ रहे टिकट के दावेदारों की, तो इस समाज में भी भाजपा के लिए टिकट की मंशा रखने वालों की भरमार है। इनमें प्रमुख तौर से भाजपा के जिला अध्यक्ष रहे वह एक बार hisar सीट से भाजपा प्रत्याशी के तौर पर चुनाव में उतर चुके रवि सैनी प्रबल दावेदार हैं। इनके अलावा सैनी समाज में कई ऐसे दावेदार हैं जो अपना शक्ति प्रदर्शन दिखाकर टिकट के लिए संघर्ष में जुटे हैं। hisar सीट से टिकट की चाहत रखने वाले पंजाबी व सैनी समाज के दावेदारों की नज़र हांसी सीट पर है। इसका कारण यह माना जा रहा है कि अगर हांसी में विनोद भयाना को टिकट मिली तो हिसार से सैनी समाज के दावेदारों की उम्मीद प्रबल हो जाती है। दूसरी ओर पंजाबी समाज के दावेदार चाहते हैं कि हांसी से विनोद भयाना की टिकट कटी तो हिसार में उनका बेड़ा पार हो सकता है। पौने दो लाख मतदाताओं की हिसार vidhansabha seat में फिलहाल सैनी समाज के तेईस हजार वोट माने जा रहे हैं, जबकि वैश्य और पंजाबी समाज के बराबर बराबर तीस तीस हजार वोट बताए जाते हैं। इसके बाद अन्य सभी जातियों के वोट एक लाख के आसपास हैं। पंजाबी वर्ग के दावेदारों को मनोहर लाल खट्टर से उम्मीद है तो सैनी समाज को मुख्यमंत्री नायब सैनी पर। डॉक्टर कमल गुप्ता को दो बार की जीत, शहर के विकास पर भरोसा है। इन तमाम दावेदारों के बीच भाजपा किसे टिकट देती है, ये अभी कहना मुश्किल है, लेकिन मानना यह कि लोकसभा चुनावों से सबक लेकर विधानसभा चुनावों में भाजपा कोई गलती नहीं करने वाली है। माना यह भी जा रहा है कि इस बार भाजपा दल बदलुओं से ज्यादा मूल भाजपाइयों में जिताऊ उम्मीदवारों पर मंथन में जुटी है। जानकारों का यह भी दावा है कि भाजपा 90 में से 60 सीटों पर भाजपा के कट्टर समर्थकों को ही टिकट देने वाली है।
आइए भाजपा उम्मीदवारों की hisar सीट से हार जीत के खास बिंदुओं पर भी गौर करते हैं। पंजाबी दावेदारों का तर्क यह है कि अगर भाजपा पंजाबी प्रत्याशी मैदान में उतारती है तो जिंदल हाउस मुख्यमंत्री के प्रभाव से सैनी समाज, गुज्जर ब्राह्मण, एससी बीसी वर्ग का समर्थन मिल सकता है, जिससे जीत सुरक्षित हो जाती है। अगर भाजपा वैश्य चेहरा मैदान में उतारती है तो congress पंजाबी उम्मीदवार को उतार सकती है। इनका मानना यह भी है कि अगर भारतीय जनता पार्टी वैश्य चेहरा मैदान में hisar सीट से उतारती है तो congress पंजाबी उम्मीदवार को मैदान में उतार सकता है। ऐसे में जाट वर्ग, एससी व अन्य के कारण भाजपा उम्मीदवार को खतरा माना जा रहा है। भाजपा को यह भी शंका है कि congress पहले उम्मीदवार घोषित ना करके भाजपा के उम्मीदवार के सामने आने पर अपनी बिसात बिछाएगी। अब देखना यह कि टिकट के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहे भाजपा के इन दावेदारों में टिकट किस वर्ग के उम्मीदवार को मिलती है या फिर भाजपा अपने उसी चिर परिचित अंदाज में किसी नए चेहरे को मैदान में उतार कर चौंकाने वाली है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा करें। Page at noon channel subscribe नहीं किया है तो ज़रूर करें। शुक्रिया।